तो गाईज यह हमारे सीनियर गाड साहब मुक्तार रामत भाया है और देखें सीनियर होने के बाद भी गाड़ी मिलाने के लिए आये थे कि यह एन बिलाई अच्छा दे दिया है ने कि स्टाटर मिल गया है गाईज मेकनिकल रेक एन भी लाई देखें गाड़ी मिलाने के बाद मुक्तार प्या जो है तो यह है कि देखें कोई भी गाड़ हो चाहिए सिनियर हो जूनियर हो चलने से पहले उनको यह काम कर लेना सुनचित हो लेते हैं सेकंड सिम्ला क्यों काता था रांची को हाना इन को अधाए खंगों को जूनियर हो जूनियर हो जूनियर हो जूनियर हो फही उना धर प्यूम आद हो जूनियर यह चैन स्कीड निकाल लिया गया है चैन स्कीड लेके जा रहे हैं भाईजी देखें स्टेबल क्यावा गाड़ी यह स्टेबल कभी भी रोड़ स्टेबल है तो एक मेमो दिया हुआ हो यह प्र-णिया किया गया है तो किस किस में किया गया है हमारा देखिए ब्रेक भान आके चेक करना है देखिए ब्रेक भान में आपका यहां पर यह हम चे एक मेरा प्रीबेस वीडियो था उसमें बताएं थे यह नेट देखिए उपर है यह उपर नेट है मिन्स यह अपलाई किया हुआ है ठीक है यह ठीक है आपको घुमा घुमा कर क्या करना है ठीक है इसको खोड़ लेना है ठीक है देखिए सब्सक्राइब घुमाएंगे तो वह नीचे जाएगा नीचे जो है आपने तो वह चरा जाएगा ठीक है गाइस यह बहुत जरूरी है अब यह कहां तक जाएगा वह प्रुचित होना है इसका पिस्टन देखे बाहर पुरा निकला हुआ है देख पार है है यह पीस्टन जो है पुरा क्या है बाहर आए हुआ है डामי्स इसमें हैं अपलाई किया हुआ है आपको क्या करना है छे गाड़ी आगे से प्रोम इंजन साइड और छे गाड़ी प्रोम ब्रेक भाइंड साइड अब क्या करना है ओपिन करना है क्योंकि वो अपलाई किया हुआ होगा ठीक है रोड साइड में 24 आवर से ज्यादा अगर गाड़ी स्टेबल हो तब उसे GDR करना होता है अगर नहीं है 24 आवर से कम आवर तक है तो GDR नहीं करना है फेंड ग्रेक खोल देना है खोलने के बाद BPC की जांच कर लेना है उसके बाद continuity कर लेना है और continuity करने के बाद ठीक है मास्तर और गाड़ अगर रेडी है तो SM को रेडी बोल देना है रेडी मिलने के बाद ठीक है क्या होगा देखी वहाँ जो रेड मिला हुआ स्टाटर सिगनल वो हमें ग्रीन मिलेगा फिर हम लोग सौरी लूप वाला में येलो मिलता है तो हम जब सिगनल आफ होगा तो हम लोग अपने अगले स्टिसन की तरफ गंतब कर जाएंगे ये स्टेबल लोड गारी का कुछ जो है बाते थी जो मैंने आपके साथ सेयर किया